और ये रोटियां ले ले, लेकिन मुझे मेरी माँ वापस कर दे।
ए तुम, हाँ हाँ तुम इधर आओ।
बात करते हैं जाने माने निर्माता निर्देशक मनमोहन देसाई जी के। मनमोहन जी में भी कुछ चुंबकीय शक्ति ऐसी थी कि वे जिस सितारे को फिल्म ऑफर करते थे वो उनकी फिल्म में काम करने के लिए तुरंत तैयार हो जाते थे। raj kapoor से उन्होंने शुरुआत की थी। जब राजेश खन्ना सितारा बने तो उन्हें अपने फिल्म में मौका दिया। amitabh bachchan को सितारा हैसियत बनाने का श्रेय मनमोहन देसाई जी को ही जाता है। मन जी पर अमिताभ आंख मूंद कर विश्वास करते थे और कभी उन्होंने सवाल नहीं किया कि फिल्म में उनसे ऐसा क्यों करवाया जा रहा है। अमिताभ जानते थे कि आम आदमी की नब्ज पर मनमोहन जी की गजब की पकड़ है। अमिताभ मन जी के पसंदीदा एक्टर हो गए थे। कुली फिल्म के सेट पर खलनायक के एक घुसे से घायल अमिताभ के सेहत लाभ के लिए मन जी ने एड़ी चोटी का जोर लगाया था। शशि कपूर, rishi kapoor, विनोद खन्ना, शत्रुघ्न सिन्हा, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी, परवीन बॉबी जैसे तमाम स्टार्स के साथ उन्होंने फिल्म बनाई।
अपन कोई लफड़ा नहीं किया साहब, कोई लफड़ा नहीं किया। अपन का तो लाइसेंस बाहर है, ये देखो लाइसेंस नंबर 108 इधर चिपकाया है, है कि नहीं? सलाम साहब। नहीं
मंगल के दिन पैदा हुआ, मंगल के दिन पकड़ा गया और मंगल के दिन ही फांसी की सजा हुई। इसलिए मंगल की मौत भी मंगलवार के।
इंडस्ट्री में लोग उन्हें प्यार से मन जी कह के बुलाते थे। मन जी ने अपने 30 साल के फिल्मी करियर में 20 फिल्में डायरेक्ट की। इनमें से 15 फिल्में ने सिल्वर, गोल्डन तथा डायमंड जुबली तक मनाई थी। मन जी की फिल्म बड़े बजट के बड़े सितारे और भव्यता के साथ बनाई जाती थी।
यहाँ एंथनी कौन है?
एंथनी? नहीं, इधर कोई नहीं है साहब, वो बाजू के मोहल्ले में होएगा। तुम इधर ठहरो, अपन अभी देख के आएंगे।
दुनिया में अभी तक ऐसा कोई फंदा नहीं बना जो मंगल की गर्दन में फिट हो सके।
वो भी शोमैन थे, मगर घर के छत पर चढ़कर अपने शोमैन होने की बात पर वो कभी जोर से नहीं चिल्लाए। हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध निर्देशक मनमोहन देसाई का जन्म 26 फरवरी 1937 को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम किक्कू देसाई था, जो कि एक फिल्म प्रोड्यूसर थे और उन्होंने पैरामाउंट स्टूडियो की स्थापना भी की थी। उनके छोटे भाई सुभाष देसाई भी फिल्म निर्माता बने, यानी पूरा परिवार फिल्म उद्योग को समर्पित रहा। अपने पिता के स्टूडियो से बहुत कुछ सीखने के बाद मनमोहन देसाई ने 50 के दशक में बाबू भाई मिस्त्री के सहायक बन गए। इस दौरान उन्होंने फिल्म निर्माण की बारीकियां सीखी।
मैंने तुम्हें कहीं पहले भी देखा है।
ऐसे क्या? जरूर देखा होगा साहब, अपन बहुत फेमस आदमी, बड़ा बड़ा पेपर में अपन का छोटा छोटा फोटो छपता है, लकी मैन।
इसका मतलब है मंगल मरा नहीं, जिंदा है।
ए छोकरी, मैं धमकियां सुनने का आदी नहीं हूं।
कौन हो तुम?
और इसके बाद उन्होंने फिल्म निर्माण में कदम रखा। मुंबई के गुजराती परिवार में जन्मे मनमोहन देसाई के पिता का साया उन पर से साढ़े तीन साल में ही उठ गया था।
जिस बुढ़िया को मैंने खून दिया था उसको तुमने भी तो खून दिया था। तुम्हारा नाम भी तो एंथनी है ना?
कई नाम है मेरे। गरीब माँ बाप मुझे अपना बेटा कहते हैं, मजलूम लड़की अपना भाई, बेसहारे यतीमों का दोस्त हूँ।
उनके भाई सुभाष देसाई जी उनसे बड़े थे और वो फिल्म लाइन में मनमोहन जी से पहले ही आ चुके थे। सेंट जेवियर स्कूल कॉलेज से मन जी ने इंटरमीडिएट तक शिक्षा प्राप्त की। 20 साल की उम्र में उनके बड़े भाई सुभाष देसाई ने उन्हें सलाह दी कि वो अपने किस्मत फिल्म लाइन में आजमाए। उन्हें फिल्म छलिया के निर्देशन की जिम्मेदारी सौंपा गया।
हाँ साहब, पर अपन खाली एंथोनी नहीं है, साथ में एक तो गोंजाल्वेस भी लगेला है, एंथोनी गोंजाल्वेस। ऐसे बोलने का था ना साहब, हाथ मिलाओ।
वही खूनी मंगल है ना जिसके पीछे सारे गांव की पुलिस लगी हुई है।
मुजरिम जरूर हूं मैं, खून किया है मैंने, मगर तुझे तो कोई दुख नहीं पहुंचाया।
अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि वाले raj kapoor और नूतन जी इस फिल्म के हीरो और हीरोइन थे। अपने एंटरटेनिंग स्टाइल से मनमोहन देसाई ने राज साहब को प्रसन्न किया। फिर उनकी मदद से कल्याण जी आनंद जी से राज साहब की पसंद का संगीत भी तैयार करवाया। फिल्म हिट हुई। छलिया मेरा नाम, चलना मेरा काम, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको मेरा सलाम, ये गाना तो आज भी लोकप्रिय है। इस पहली फिल्म के पालने से ही मन जी के पांव दिखाई दे गए थे कि वे कितने आगे जाएंगे। मनमोहन देसाई की पहली पत्नी का नाम जीवन प्रभा था। उनकी मृत्यु 1979 में हो गया था। इसके बाद 1992 से उनके मृत्यु तक अभिनेत्री नंदा से मनमोहन देसाई जी जुड़े रहे।
रॉबर्ट कहाँ है?
रॉबर्ट? कौन रॉबर्ट? ओ, वो, वो फास्ट बॉलर एंडी रॉबर्ट। अरे साहब मैच खत्म हुआ, वेस्ट इंडीज चला गया।
किसी भी वक्त बंदूक से निकली हुई एक गोली जिस पर मेरा नाम लिख चुका आकर मेरे सीने से पार उतर जाएगी और मुझे इस गंदी और जलील जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा दिला देगी।
मनमोहन देसाई जी के बेटे केतन देसाई भी एक फिल्म निर्माता और निर्देशक हैं और वो भी अपने पिता की तरह ही एंटरटेनिंग और संवेदनशील फिल्में बनाते हैं।
देखो साहब, अपन को इस मोहल्ला में 22 इयर्स हो गया। अपन एक से एक साहब को पहचानता है, बड़ा से बड़ा साहब को सलाम करता है, तुमको भी सलाम किया।
काश ना ये पेट होता, ना भूख लगती, ना मेरी कोई रोटी छीनने की कोशिश करता, ना मेरे हाथों में छुरी आती, ना किन हाथों से किसी का खून होता।
केतन देसाई का विवाह कंचन कपूर से हुआ है, जो शम्मी कपूर और गीता बाली की बेटी है। फर्स्ट मार्च 1994 को मंजी ने अपने घर की पांचवी मंजिल से कूदकर आत्महत्या कर ली थी। ये रहस्य आज भी रहस्य है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था। मनमोहन देसाई जब फिल्मों में आए तब दिलीप कुमार, देव आनंद और राज कपूर की त्रिमूर्ति के अलावा शम्मी कपूर एक राइजिंग स्टार के रूप में उभर रहे थे। मनमोहन देसाई ने शम्मी कपूर को लेकर फिल्म ब्लफ मास्टर और बदतमीज फिल्म बनाई। दोनों ही फिल्मों ने औसत सफलता हासिल की। ब्लफ मास्टर का हंसी मजाक जोश खरोश से फिल्माया गया गाना गोविंदा आला रे हर जन्माष्टमी पर मक्खन की हंडिया फोड़ते समूह द्वारा जोर शोर से आज भी गाया जाता है। दरअसल मंजी राज कपूर के स्कूल के विद्यार्थी थे। गुरु तथा चेले में अंतर यही था कि राज कपूर के फिल्म स्टाइल का वो सरलीकरण कर देते थे।
पर अर्जुन तलक अपन को कोई ऐसे नहीं पकड़ा। तुम फर्स्ट एंड लास्ट आदमी है।
रोटी रोटी में भी फर्क होता है मेरे दोस्त। एक रोटी वो होती है जो छीन के खाई जाती है, जिसमें किसी की खून की बू आती है, लेकिन मुझे वो रोटी चाहिए जिसमें किसी के खून की बू नहीं बल्कि मेरे पसीने की महक आती हो।
मनमोहन देसाई की फिल्मों में ऐसे ऐसे सीन देखने को मिलते थे कि जादूगर पीसी सरकार भी वैसा जादू कभी नहीं दिखा पाए, अथवा कोई बैटमैन, सुपरमैन, स्पाइडरमैन भी जिसे संभव नहीं कर पाता, उसे मंजी की फिल्म में साधारण कलाकार संभव करके दिखाते थे।
उस कमीने मंगल को मेरे हाथ लग जाने दीजिए, मैं उसे फांसी के तख्ते तक पहुंचा के ही रहूंगा।
ऐसे ही कुछ दृश्य है कि फिल्म मर्द में हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा है, जमीन पर दारा सिंह घोड़े पे सवार है। वो रस्सी का फंदा इतनी ताकत से उछालते हैं कि वो हवाई जहाज के पंख में उलझकर उसे ज़मीन पर उतरने को मजबूर कर देता है। ये भले ही अति हो, मगर दर्शक दारा सिंह के हाथों ये कमाल देखते हैं तो आसानी से भरोसा कर हॉल में तालियां पीटने लगते थे। फिल्म का हीरो किसी इमारत की दसवीं मंजिल से नीचे गिर रहा है तो सड़क पर कपड़ों से लदा ट्रक गुजरता है जो उसे बचा लेता है। भारतीय पौराणिक कथाओं में जो किरदार तथा चमत्कार हुए थे उन्हें आधुनिक अंदाज में पर्दे पर दिखाई देने में मंजी की महारत को सलाम करने का जी चाहता है। इसके पीछे एक सच्चाई ये है कि निर्देशक बनने से पहले मनमोहन देसाई की ट्रेनिंग मशहूर सिनेमाटोग्राफर बाबू भाई मिस्त्री की निर्देशन में हुई। बाबू भाई धार्मिक फिल्मों के ट्रिक फोटोग्राफिक और स्पेशल इफेक्ट्स के बादशाह थे। मंजी ने उस कला का इस्तेमाल अपने सामाजिक कमर्शियल फिल्मों में बखूबी किया। यदि मनमोहन देसाई की तमाम फिल्मों को खारिज कर दिया जाए और सिर्फ अमर अकबर एंथनी फिल्म को ही रखा जाए तो भी वो हमेशा याद किए जाएंगे और इस मनोरंजक फिल्म के ज़रिए फिल्म इतिहास में शामिल रहेंगे। बीबीसी लंदन ने जब अपने चैनल पर हिंदी फिल्म दिखाने का फैसला लिया तो पहली फिल्म थी अमर अकबर एंथनी। इस फिल्म की कव्वाली पर्दा है पर्दा आज भी बेहद लोकप्रिय है। दरअसल मनमोहन देसाई मुंबई के खेतबाड़ी इलाके में रहते थे, जहां अक्सर कव्वाली की रातें होती थी। उसका असर उन पर ज़बरदस्त हुआ। आम आदमी के बीच रहना मनमोहन देसाई जी को अच्छा लगता था, इसलिए मुंबई के पौश इलाके में रहने के लिए वो कभी नहीं गए। खेतबाड़ी में वो अक्सर आम लोगों के साथ क्रिकेट खेलते थे और उन्हीं के बीच से वो अपने फिल्मों के लिए किरदार ढूंढ लिया करते थे। ये मंजी की विशेषता है और उनका फॉर्मूला भी है कि उन्होंने बचपन में खोए भाई तथा माँ-बाप के फॉर्मूले पर इतना जोर दिया कि वो उनके नाम का पेटेंट बन सकता था। मनमोहन देसाई के लगभग सभी फिल्में लॉस्ट एंड फाउंड फॉर्मूले पर ही आधारित है। खोए बच्चों की मां का किरदार निभा रही अभिनेत्री निरूपा राय पर तो मजाक में ये लिखा जाता था कि वो ऐसी मां है जो दो बच्चों को भी संभाल कर नहीं रख पाती और वे बचपन में ही बिछड़ जाते थे। लेकिन फॉर्मूले की शुरुआत के लिए पाठकों को हम याद दिला दें कि बॉम्बे टॉकीज की फिल्म किस्मत, जो साल 1943 में रिलीज हुई थी, उसमें भी अशोक कुमार अपने माँ-बाप से कुंभ के मेले में बिछड़ जाते हैं। मंजी ने विदेशी फिल्मों की कभी नकल नहीं की और न कभी प्रेरणा प्राप्त की। वे भारतीय फिल्मकारों की फिल्म से ही आइडिया लेकर अगली फिल्म उससे बेहतर बनाने की कला जानते थे। जैसे बी आर चोपड़ा साहब की फिल्म वक्त से आइडिया लेकर अमर अकबर एंथनी बनाकर अधिक सफलता हासिल करने में मंजी कामयाब रहे। मनमोहन देसाई का फिल्म मसाला फिल्म थी। वे दूसरे फिल्मकारों की तुलना में डबल तड़का लगाकर अपने दर्शकों को परोसते थे। वो ये बात अच्छी तरह जानते थे कि देश के फिल्म समीक्षक उन्हें निजाम ऑफ नॉनसेंस यानी कि बकवास का बादशाह या फिर ड्रीम ऑफ एम्पेरर यानी कि सपनों का बादशाह, ऐसे ऐसे विशेषणों के साथ खिल्ली उड़ाते हैं। मंजी ने अपने आलोचकों की कभी परवाह ही नहीं की। जो रास्ता एक बार तय कर लिया आखिरी समय तक उस पर चलते रहे। उनका सीधा तर्क था, सिनेमा मेरे लिए शिक्षा तथा कला बिल्कुल नहीं है। महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी, भ्रष्टाचार और अभावों के बीच रहने वाला आम आदमी जब फिल्म देखने के लिए आता है तो उसे मनोरंजन और सिर्फ मनोरंजन चाहिए। मैं हमेशा मनोरंजन प्रधान फिल्में बनाता रहूँगा। जब नहीं बना पाऊँगा तो फिल्म से ही संन्यास ले लूँगा। मनमोहन देसाई जी के कुछ उल्लेखनीय फिल्मों का नाम है छलिया, ब्लफ मास्टर, किस्मत, सच्चा झूठा, भाई हो तो ऐसा, रामपुर का लक्ष्मण, शरारत, आ गले लग जा, अमर अकबर एंथनी, चाचा भतीजा, धर्मवीर, परवरिश, सुहाग, नसीब, देशप्रेमी, कुली, मर्द, तूफान और गंगा यमुना सरस्वती। मनमोहन देसाई अपने वैन में कभी बैठकर सफ़र नहीं करते थे, पिछले सीट पर वो लेट जाते थे। ऐसी स्पेशल वैन उन्होंने अपने लिए और amitabh bachchan के लिए भी डिज़ाइन कराई थी। मंजी कभी टीवी नहीं देखते थे, कभी देखना होता तो टीवी स्क्रीन की इमेज को दर्पण में देखा करते थे। उनका मानना था कि इससे आंख खराब नहीं होती है। मंजी शराब, सिगरेट, गुटखा का इस्तेमाल कभी नहीं करते थे, सिर्फ दिलचस्प सपने देखते थे। मंजी अपने हीरोइनों में बहुत पॉपुलर थे, लेकिन कभी किसी हीरोइन से वो अफेयर नहीं किए। गंगा यमुना सरस्वती, तूफान फिल्मों के पीटने के बाद मंजी थोड़े डिप्रेशन का शिकार हो गए थे। धनिया दाल और सुपारी खाने का मंजी का बेहद शौक था। मनमोहन देसाई का पूरा सिनेमा मनोरंजन का सिनेमा है। आम आदमी की रुचि का फिल्म उन्होंने हमेशा बनाया, लेकिन कभी फुहड़ता का सहारा नहीं लिया। अपने फिल्मों में कभी हीरोइन से अंग प्रदर्शन नहीं करवाए। वे खुद बहुत हंसमुख थे, मिलनसार थे। सूरत के शहर से उनके पूर्वजों का वास्ता था। वे हमेशा सूरत स्टाइल में गालियां बका करते थे। अपशब्द उनके मुंह से कब निकल जाएगा कोई बता नहीं सकता था। एक बार amitabh bachchan ने उनसे पूछा था कि मन जी, आप सेंट जेवियर्स के प्रोडक्ट हैं, फिर ये गालियां क्यों बकते हैं? मनमोहन जी का जवाब था, इनमें कोई दुर्भावना नहीं है, बस ये अलंकार का काम करते हैं। अपने अंतिम दिनों में मंजी थोड़े परेशान थे। उनके आखिरी फिल्म अनमोल की गाने तो हिट हुई थी, लेकिन फिल्म कुछ खास नहीं चली। उनके बेटे द्वारा बनाई गई फिल्में असफल हो गई। वीडियो के आने से घर घर फिल्में देखे जाने लगी, जिससे उन्हें सिनेमा का भविष्य अंधकारमय नजर आने लगा।
इस तरह आम आदमी को हंसाने वाला खुद ट्रेजेडी का शिकार होकर गुजर गया। मंजी की ये नियति समझ से परे है। अनेकों हिट फिल्म बनाने वाले निर्माता निर्देशक मनमोहन देसाई जी को आनंद एंटरटेनमेंट्स परिवार के तरफ से लाखों सलाम, नमन और श्रद्धा अर्पित किया जाता है।